Hello friends, welcome to Nursingvilla. मैं पूजा आपकी अपनी फ्रेंड लेकर आई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में आज हम नए सब्जेक्ट की तैयारी यानी कि शुरुआत करने वाले हैं, यानी कि आज से हम गायनी पढ़ने वाले हैं, गायनी या फिर ऑब्स्टेट्रिक। हेलो दोस्तों, welcome to Nursingvilla. मैं पूजा आपकी अपनी फ्रेंड लेकर आई हूँ आपके लिए एक नया टॉपिक जो कि नए सब्जेक्ट से है, जिसकी हमने सब्जेक्ट स्टार्ट किया है gynaecology, gynaecology obstetric of nursing. तो दोस्तों इसमें हम पढ़ने वाले हैं आज false pelvis. जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो पेल्विस होते हैं दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, false pelvis और ट्रू पेल्विस। False pelvis क्या होता है? The false pelvis is called as the greater, greater और पेल्विक मेजर्स, मेजर। ठीक है दोस्तों, false pelvis क्या होता है? कॉल्ड, उसको हम ग्रेटर या फिर पेल्विस मेजर के नाम से भी जानते हैं। It is formed by the upper flattened out iliac portion. दोस्तों ये मैं आपको प्रॉपर बताऊंगी एक्चुअली इलिक कहाँ पे क्या है, ये आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी होगी लेकिन आप समझ जाएंगे, टेंशन मत लीजिए। पहले हम ये पढ़ लेते हैं, देन मैं आपको डायग्राम के थ्रू बताऊंगी। It is formed by the upper flat flared flared out iliac portion of the innominate bones and is limited above by the iliac crest. यानी कि इसमें क्या होता है कि <clears throat> जो भी false pelvis होता है उसको हम ग्रेटर या फिर पेल्विक मेजर के नाम से भी जानते हैं। फॉर्म्ड होता है by the upper flared out, यानी कि ऊपर की तरफ जो भी फ्लेयर्ड आउट पोर्शन होता है उससे ये फॉर्म्ड होता है of the इनोमि इन इनोमिनेट बोन्स, जो भी इनोमिनेट बोन्स होती हैं, and limited above by the iliac crest. Limited होता है बाय दी, मतलब कहाँ तक होता है, above by the iliac crest तक होता है। वो भी मैं आपको दिखाती हूँ कहाँ से क्या होता है, पहले हम पूरा डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। It has got uh, little obstetrics uh, significance expect, expect that is uh, measurement can to a uh, certain extent, extent uh, predict.